क्या आपने दुनिया के सबसे मजबूत दुरलब घोड़ों के बारे में सोचा है? अश्व यात्रा में आपका स्वागत है हम घोड़ों की खुबसूरत दुनिया में गोते लगाते हैं ये जीव, शक्ती और स्वतंत्रता के प्रतीक है और प्राचीन काल से हमारी संस्कृति का हिस्सा रहे हैं प्राचीन युद्ध घोड़ों से लेकर विक्टोरियन गाड़ियों तक घोड़ों का योगदान महत्वपूर्ण रहा है पर क्या उन्हें शक्तिशाली या दुरलब बनाता है? क्या इनकी अनूठी शारिरिक खूबियां, धनी इतिहास या दुरलब बता है? या इनके उच्च मूल्य की बात, सच में ये सभी कारणों का संगम है तो तयार हो जाएं, क्योंकि हम दुनिया की शीर्ष, दस अद्वितिय घोडों की नसलों के बारे में बढ़ रहे हैं दसवें स्थान पर हम जिपसी वैनर को पेश करते हैं बिटिश ड्वीबों की उतपत्ति वाली इस नसल का, इंगलैंड और आयरलैंड के रुमानी जिपसीयों से गहरा संबंध है जिपसी वैनर की पहचान उसके मजबूत, मांसल शरीर, विशाल चाती और पंख़दार पैरों से होती है इसकी विशेष्टा, लंबी, लहराती, आयाल और पूँच है जो इसे और भी आकरशक बनाती है ताकत और सहनशक्ती के लिए प्रसिध, इसका इस्तेमाल वार्डो या जिपसी वैगनों को खींचने में होता था जिससे यह सहनशक्ती और विश्वसनियता का प्रतीक बना यह नसल कम आम है, मगर इसे पालना महंगा पड़ेगा एक जिपसी वैनर के लिए आपको चह से तीस हजार डॉलर देने पड़ सकते हैं इसकी खासियत इसका सनेही और बुद्धिमान स्वभाव है जो अनेक क्षमताओं के साथ मिलकर इसे अनोखा बनाता है जिपसी वैनर घुडसवारी के कई रूपों में श्रेष्ठता हासिल करता है वास्तव में खूबसूरती है, है की नहीं, धैर्य रखिये, अभी और है नौवे स्थान पर हमें मारवाड से भारतिय घोडे की नसल मिलती है मारवाडी घोडे जो मारवाड से आते हैं, उनकी द्रिड़ता और वफादारी उन्हें शक्तिशाली बनाती है उच्च सिरवाला यह घोडा महराजाओं के साथ अपने इतिहास से शाही चमक दिखाता है मारवाडी घोडा सिर्फ ताकत का प्रतीक नहीं, बलकि दुरलपता का भी है यह नसल विश्वभर में अद्वितिये है, इसके कानों की अंदर की ओर मुडी नोक इसे तुरंत पहचानने योग्य बनाती है मारवाडी की अनूठी प्रकृती इसकी कीमत में भी जलकती है मारवाडी घोडे की उच्च तम कीमत, इसकी सम्रिध्धी और उच्च स्तरिय प्रतिष्ठा का प्रतीक है यह घोडा न केवल भारतिय घोडसवारी की गौरव शाली पहचान है परन्तु इसकी राजसी और भव्य मुद्रा, चाहे वह दोड रहा हो या निश्चल खड़ा हो, सभी को अपनी ओर आकरशित करती है आठवे नंबर पर हमें रेगिस्तानी सुनहरा घोडा अकालट एक मिलता है तुर्कमेनिस्तान की इस नसल को इसकी गती, दिड़ता और बुद्धी के लिए जाना जाता है इसकी शारीरिक बनावट भी इसकी क्षमताओं जितनी ही आकरशक है पतला और चिकना शरीर लगभग पंदरह हाथ उंचा और इसके कोट में एक विशेश मेटालिक शीन होती है जो सूरज की रोशनी में चमकती है यह शीन जो अकसर सुनहरे या पालोमिनो रंग में होती है इसे सुनहरे घोडे का उपनाम दिलाती है जकारताके की ताकत और सहने की क्षमता उन्हें ड्रेसेज और शो जंपिंग में श्रेश्ठ घोडे बनाती है उनकी दुरलभता भी आकरशन बढ़ाती है तुर्कमेनिस्तान के दुरलभ अकाल टेकी पर गौर करें इन्हें विश्व भर में पाना कठिन है इनकी कीमत, मानो, हर किसी के लिए नहीं एक श्रेश्ठ अकाल टेकी का मूल्य इसकी वन्शावली और प्रशिक्षन पर आधारित होता है जो डॉलर ट्वेंटी से डॉलर वन थाउजन तक हो सकता है लेकिन ए घोडे के लिए जो चमक, शक्ती, सौंदर्य और तेजी को दर्शाता है कीमत उचित लगती है वह घोडा जो सोने से भी ज्यादा चमकता है क्या आप मानते हैं? साथवें स्थान पर हमारे पास राजसी फ्रिसियन है नीदरलैंड के फ्राइजलैंड से इस नसल का चमकदार काला कोट, अद्भुत अयाल और पंक वाले पैर आकरशक है शक्ती और सौंदर्य फ्रिसियाई की खासियत है जो पहले मध्ययुगीन शूरवीरों के घोडे थे उनकी अनूठी ताकत उन्हें शक्ती और स्थिर्ता के कारियों के लिए उत्कृष्ट बनाती है फिर भी अपनी शक्ती के बावजूद फ्रीजियन एक अद्भुत कृपा के साथ रहते हैं उनकी बुद्धिमत्ता और अनुकूलन शीलता को दर्शाता है इसकी दुरलभता अनोखे रंग के कारण है हमेशा काले इस नसल को दूर से पहचाना जा सकता है कीमत के बारे में सोचें तो यह सस्ता नहीं है मुल्य विविधता अधिक है आप शून्य से लाख डॉलर तक की अपेक्षा कर सकते हैं एक शक्तिशाली और सुन्दर घोड़ा फ्रिसियाई नसल विशेश है इसकी दुरलभता, शक्ती और सौन्दर्य इसे विश्व में वांचित बनाते हैं चटे स्थान पर एक नसल है जो स्पेन के अंडालूसी का प्रतीक है इबेरियन प्रायद्वीब से आई इस नसल की पहचान इसकी मजबूत लेकिन सुन्दर काया से है ये घोड़ा गर्व से भरा है और इसकी मजबूत मांस्पेशियां इसकी उर्जा को दर्शाती है लेकिन अंडालूसी केवल शक्ती का प्रतीक नहीं बलकि यह दुरलब भी है इसकी विशिष्ट वन्शावली जो मध्यकाल से है इसकी अनूठी कीमत को दर्शाती है इनकी उच्च कमाई इसके मूल्य को सिध्ध करती है अंडालूसी ड्रेसेज जो एक घुरसवारी कला के रूप में विकसित हुई है और जिसकी तुलना नृत्य के साथ की जा सकती है अपनी असाधारन चपलता और खुबसूरती के लिए विख्यात है इसकी क्रियाएं इतनी सहज और तालबध होती है कि इसका मिलान अकसर एक बेले नर्तकी से किया जाता है जिसका नृत्य बेहद मनमोहक होता है इसे देखना सच में एक मनोरम अनुभव है और तब मस्टैंग है जो अमेरिकी पश्चिम की एक चिनहित पहचान है सोलहवी सदी में स्पेन से आए घोडों के वन्शज, मस्टैंग, अमेरिकी वन्य परिद्रिश्य में विचरण करते है इनकी मजबूती, तेजगती और जीवटता उन्हें शक्ती का प्रतीक बनाती है इनका कोट विविध होता है हर मस्टैंग को विशिष्ट बनाता है उनकी शारिरिक शक्ती और सौंदर्य उन्हें विशेश बनाते है मस्टैंग की लचीलापन और अनुकूलन क्षमता के कारण पहचान है जो उन्हें जंगल में लंबे समय तक जीवित रखती है ये घोड़ा अमेरिका की वन्य आत्मा का साक्षाद प्रमाण उतना आम नहीं है हाल के वर्षों में उनकी संख्या में गिरावट आई है उन्हें दुरलभ बना दिया है अमेरिकी इतिहास का एक हिस्सा रखने की कीमत कम नहीं है मस्टैंग के दाम हजारों से लाखों में बदलते हैं उनकी नसलव ट्रेनिंग पे आधारित ये घोड़े, जंगली और आजाद होते हैं चौथ स्थान पर तेजी से दोड़ने वाली हमारे पास एक बहुत पुरानी नसल है अरेबियन ये नसल अरब प्राइदवीब से आती है और इसका इतिहास हजारों साल पुराना है विशेश सिर के आकार और उंची पूँच के कारण अरेबियन दुनिया भर में पहचानी जाने वाली घोड़ों की नसलों में से एक है सहनशक्ती के लिए जानी जाती इसकी मजबूत और सुगठित काया रेगिस्तानी जलवायों में लंबी आत्राओं के लिए आदर्श है मगर इसके मजबूत बाहरी आवरंड से धोखा न खाएं ये घोड़े अपनी शक्ती, चपलता और बुध्धी समवेदन शीलता के लिए जाने जाते हैं उनकी दुरलभता उनके पुराने वंश और अनोखी खूबियों को दर्शाती है ये साधारन घोड़े नहीं बलकि शक्ती, सौंदर्य और परंपरा के प्रतिनिदी हैं अरभी घोड़े की कीमत कुछ हजार से लाखों डॉलर तक हो सकती है जो उसकी वंशावली और क्षमता पर निर्भर करती है अरेबियन केवल एक घोड़ा प्रजाती नहीं है बलकि एक एतिहासिक चिन्ह भी है जो मानव और घोड़ों के संबंधों को दर्शाता है ये नसल समय के साथ सच में खरी उतरी है शीर्ष्टीन में हमारे पास दुनिया का सबसे तेज घोड़ा थॉर्ब्रेड है जो सत्रहवी और अठारहवी शताबदी में इंग्लैंड में उत्पन्न हुआ था ये नसल स्थानिय और ओरियंटल घोड़ों का मिश्रण है थॉर्ब्रेड अपने दिल के आकार के शरीर और लंबे पैरों के लिए जाना जाता है शक्ती और अनुगरह का प्रतीक है इन नाजुक और सुंदर घोड़ों को कभी भी हलके में नहीं लेना चाहिए ये न केवल गती और दूरी में श्रेश्ट होते हैं बलकि रेस्ट्रैक पर भी चैंपियन माने जाते हैं इनकी दुर्लभता के कारण इनके मूल्य अकसर लाखों में होते हैं जो की एक प्रकार की विलासिता है जिसे केवल कुछ ही लोग वहन कर सकते हैं फिर भी जो लोग इसे वहन करने में सक्षम होते हैं उन्हें एक अत्यंत सुंदर, तेज और फुर्तीला घोड़ा प्राप्त होता है एक घोड़ा जो जन्म से ही दौड़ने के लिए बना है वहीं एक अन्य छोटी प्रजाती है जिसकी विशेष्टाएं इसके छोटे आकार के विपरीत विशाल है फालबेला, जो की अर्जंटीना के विस्तरित मैदानों से आता है एक लगु घोड़ा है, जिसमें असाधारन शक्ती और अनुठापन है जो इसके लगु आकार को पार कर जाता है ये दुनिया की सबसे नन्ही नसलों में से एक है जो केवल साथ से आठ हाथ तक उची होती है इसकी अद्वितिय ताकत और धैर्यकी सराहना की जाती है उनकी मजबूत सेहत और लंबी आयू के लिए प्रसिद अकसर 40 साल तक जीते हैं फैलोबेला के कोट जो विभिन अश्वरंगों और पैटरन में मिलते हैं उतने ही आकरशक जितने विविद होते हैं नसल की खासियत बढ़ाते हैं परंतु फैलाबेलस की दुरलभता इसे खास बनाती है दुनिया भर में सीमित आबादी के साथ इनका मालिक होना एक विशेशा अधिकार है और दस हजार से अधिक कीमत के साथ फालाबेलास की विशिष्टता सुनिश्चित है फालाबेला अश्व संसार में छोटा पर महत्वपूर्ण है इसकी उर्जा, शक्ती और आकरशन से इसने घोडे प्रेमियों का दिल जीता है एक छोटे से घोडे का बड़ा दिल है और सबसे आकरशक दुरलभ नसल, काला जंगल का घोड़ा जर्मनी के ब्लैक फॉरेस्ट से आई इस नसल की शक्ती और लचीलापन सराहनिये है इसके चमकीले गहरे भूरे फर और घुमावदार पूँच इसे अनूठा बनाते है पहले ये घोडे जर्मन क्रिशी के मुख्य स्तंभ थे वनिकरण और खेती में बड़ी शक्ती दिखाते थे अब उनकी संक्या घटी है जिससे ये विश्व की अत्यंत दुरलभ नसलों में शामिल हो गए पर इनकी विरलता से धोखा न खाए इनमें अद्भुत शक्ती है जो इनके आकार के विपरीद है काले वन घोडे की कीमत एक उच्च स्तरिये स्पोर्ट्सकार के बराबर हो सकती है परन्तु इस दुरलभ नसल का संरक्षन जरूरी है इन असाधारन प्राणियों को भविश्य की पीडियों के लिए मुक्त रहने देने के प्रयास हो रहे है एक अनुपम घोडा और मित्रों यह आपके लिए एक संदेश है विश्व की सबसे अद्वितिय और विरल घोडों की नसलों की चर्चा बिटिश ड्वीपों के गौरव सुन्दर जिपसी वैनर से लेकर भारतिय विरासत के मारवाडी तक हमने अकाल टेकी की चमक, फ्रीजियन की सुन्दरता और अंडा लूसी की प्रतिभा को सराहा है मस्टैंग की स्वतंतरता, अरेबियन की सहन शक्ती, खालिस नसल की गती और फैलो बेला के आकर्शन का अनुभव किया अंतितः काले जंगल के घोडे की शक्ती और सौम्यता पर आश्चर्य हुआ ये घोडों की विविधता, शक्ती और सुन्दरता का साक्षातकार है हर नसल, अपनी खासियतों और इतिहास के संग, हमारी घुरसवारी धरोहर को समरिध बनाती है याद रखिये, ये महज घोडे नहीं, बलकि जीवन्त कलाकृतियां है, हर एक की अपनी एक कहानी है दुनिया भर की इस दौड को पसंद किया, तो Knowledge with Dhaval को सब्सक्राइब करें अगली बार तक खोजते रहें